नमस्कार भारत के पहले मुबाइल न्यूस चैनल मेट्टो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका इस खास न्यूस बुलिटिन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नज़ डालते हैं आज की हेड्लाइन्स पर हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री वीर भद्र सिंख की पतनी की आज पेशी गश्चचार के मामले में ईजी के सामने होगी पेशी मानि लाउंडरिंग के एक मामले में है आरोपी गिरफतारी से बचने के लिए हाई कोट में लगाई आचिका प्रदानमंत्री मोद्य आज करेंगे कारेक्रम 17 साल आजादी जरा याद करो कुर्बानी की शुरुआर देश भक्ती की भावना विक्सित करने का प्रेयास बलन शहर गैंग रेप का मुख्य आरोपी सहित तीन शक्स गिरफतार तीनो आरोपी छेमार बावरिया गिरहों के सदस्य मेरट के मावाना से हुई गिरफतारी पीडित मा बेटी ने की आरोपीयों की शनाक्त दिल्नी में केजरिवाल सरकार के कारेकाल की होगी समिक्षा उपरा जिपार नजीब जंग ने पिछले डेर साल के फैसलों की फाइले मंगवाई और जमेका में आज फिर होगा वेस्ट इंडीज और भारत का अमन सामना जीत के एरादे से मैदान में उतरेगी विराक सेना सीरीज जीतने के लिए टीम इंडिया करेगी जोर आजमाईश भरशचार के मामले में आरोपी हिमाशल प्रदेश के मुख्यमंत्री वीर भद्र सिंख की पतनी प्रतिभा सिंख को आज ईडी के सामने पेश होना है लेकिन एक दिन पहले हाई कोट में उन्होंने दोबारा याचिका लगाई है कि उन्हें अपनी गिरफतारी का डर है इस मामले में कल ईडी ने दिल्ली हाई कोट को बताया है कि फिलहाल प्रतिभा सिंख को गिरफतार करने का उनका कोई रादा नहीं है प्रतिभा सिंग मनी लॉंडरिंग के एक मामले में आरोपी है हाई कोट को ईदी ने बताया कि प्रतिभा सिंग सिर्म मंगलवार को पूछता अच की जानी है अगर उसके बाद एजनसी को ये लगा कि प्रतिभा के खिलाफ केस बनता है तो वो प्रतिभा सिंख को गिरफतार करने से पहले कोट को इसकी जानकारी देंगे प्रतिभा सिंख ने कल अर्जी दायर कर 24 अगस्त तक गिरफतारी से सुरक्षा मांगी थी अब इस मामले में 24 अगस्त को सनवाई होगी प्रधान मंति नरेंद्र मोदी आज कारिकरम सत्त साल आजादी जरा याद करो कुर्बानी के शुरुआत करेंगे बीजेपी के मताबिक इस अभियान का मकसद हर वेक्ती में देश भक्ती की भावना विक्सित करना है बीजेपी संसदी अदल की वैठक के बाद केंजरे सूचना एवंक प्रसारन मंतरी एमवेंके नाईडू ने बताया कि इस अभियान का मकसद हर वेक्ती में ये भावना विक्सित करना है कि राश्ट्रे पहले है और वेक्ती बाद में ये लोगों को स्वतंतुता से नानियों के आजादी की लड़ाई में दिये गए माहान बलिदान की याद दिलाएगा नाईडू ने कहा 15 अगस से एक सप्ता की तिरंगा यात्राम ही लोगों में राश्ट्रियता और देशभक्ती की भावना जगाने के लिए शुरू के जाएगी सांसद और विधायोकों से अपने निर्वाचन शेतरों में तिरंगा यात्रा में भाग लेने को कहा गया है कल शाम लोग सभा में भी जीस्टी बिल पास हो गया इस पर वोटिंग से पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने बयान दिया उन्होंने कहा कि जीस्टी बिल का मतलब great steps by team इंडिया है ये बिल साबित करेगा कि आखिरकार consumer ही king होगा बिल देश की गरीबी से लड़ने के लिए गरीबों की फौज की मदद करेगा इसलिए बिल के तहट गरीबों के काम आने वाली चीजों को कर्ग के दाइरे में बाहर रखा जा रहा है इसे पहले सदन की कारवाई शुरू होते ही केंद्र वित्तमंत्री अरुन जेटली ने जीस्टी बिल को समिधान संजोधन बिल चर्चा के लिए पेश किया जेटली ने इस बिल को राज्य सभा में पास कराने के लिए सभी पार्टियों का शुकरिया भी अदा किया जीस्टी को आर्थिक मोचे पार्ट मोधी सरकार की सबसे बड़ी उपलब्दी बताया जा रहा है जेटली ने इससे पिछले एक दशक का सबसे बड़ा एकनॉमिक रिफॉर्म करार दिया था यूपी और देश की रालधानी में हलचल मचा देने वाले बुलंद शहर गैंगरेब के मुख्य आरोपी सहित तीन शक्स को गिरिफतार कर लिया गया है यूपी पुलिस ने कल देर शाम मेरट के मावाना में चापा मार कर आरोपीों को गिरिफतार करने में कामिया भी पाई है पुलिस से मिली जानकारी के मताबिक पकड़े गए आरोपीों में दोग की पहचान सलीम और जुबेर के रूप में की गई है गिरिफतार किये गए तीसरे आरोपी की शुनाक्त की कोशिश की जा रही है मेरच जोन के आईजी का दावा है कि पकड़े गए तीनों आरोपी छेमार बावरिया गिरों के सदसे हैं मुख्या आरोपी सलीम शहरंपुर कारहने वाला है मामले से जोड़ी विस्तृत जानकारी देने के लिए आईजी नॉइडा में आज प्रेस कांफरेंस करेंगे साथ ही वे बुलंचेर गैंग रेप के आरोपीयों को पकड़ने के लिए चलाए गए विशेश अभियान का खुलासा करेंगे दिल्ली के उप्राज्यपाल नजीब जंग ने दिल्ली की केजरिवाल सरकार के बीते डेर साल यानी जब से सरकार बनी है तब से लेकर अब तक के सभी फैसलों की फाइले मंगाई है दिली सरकार के सूत्रों से ये खबर आई है हाली में दिली हाई कोट के आदेश के बाद LG ने प्रेस कॉंफरेंस के दौरान कहा था कि आप सरकार के फैसलों की समिक्षा की जाएगी LG नजीब जंग ने दिली सरकार के सभी उच अधिकारियों को ये निर्देश भी दिये है कि ट्रांस्वर पोस्टिंग से जोड़ी कोई भी फाइल मंतरियों को ना दिखाये जाए दिली हाई कोट ने अपने आदेश में साफ कर दिया था कि केंद सरकार का वो नोटिफिकेशन जिसमें सर्विसेस को केंद सरकार का विश्य बताया गया था वो सही है इसके बाद अब LG ने इस विश्य को दिली सरकार से अपने तहट ले लिया है कश्मीर घाटी में गत एक महीने से हिंसा जारी रहने के बीच सेना को राष्टे राजमार्ग एक को नियंतरन में लेने और प्रदर्शनों में शामिल होने के वास्ते ग्रामन शेत्रों से शेहरी शेत्रों में जाने वाले लोगों का आवगमन रोकने का निर्देश दिया गया है इस कदम पर जहां कोई अधिकारिक टिपनी नहीं की गई है लेकिन मामले के बारे में जानकारी रखने वाले सूत्रों ने कहा कि कानून एवंग व्यवस्था की स्थिती बनाय रखने और आतंगवार निरोध में स्थानिय पुलिस की साहता करने वाली CRPF को सड़क खोनने के कारे से हटा लिया गया है इसके साथ ही सेना से कहा गया है कि वे राजमार्ग नियंतरन और कॉरिडोर सनरक्षन का काम करे जो अर्द सेनिक बल द्वारा किया जाता था जमु कश्मीर की मुख्य मंतरी महभूबा मुफ्ती चाती है कि केंद सरकार कश्मीर में शान्ती के लिए पाकिस्तान और हुर्यत समेट सब भी भागीदार पक्षों से बाचीत का सिलसला शुरू करे उन्होंने कल ग्रह मंतरी राजनाज सिंग से मुलाकात में सूबे में शान्ती का फॉर्मुला सुझाते हुए कहा कि जमु कश्मीर भारत पाकिस्तान के बीच तनाव नहीं दोस्ती का सेतू बनाना चाहती है कश्मीर में सभी धड़ों के बीच सार्थक, सकरात्मक और परिणाम दाई वारता की जरूरत है उन्होंने केंद सरकार से समय बद एक्षिन प्लान बनाने को कहा उन्होंने कहा कि प्रधान मंतरी मोदी को कश्मीर पर साहसिक फैसला लेना चाहिए ग्रह मंतरी से महबूबा की मुलाकात के पहले प्रधान मंतिन अरिंदर मोदी ने राजनात और राष्टे सुरक्ष सलहकार अजीद दोबाल से इस मसले पर चर्चा की थी माना जा रहा है कि इस बैठक में कश्मीर में सरवदलिये प्रतिनिदी मंडल भेजने और वारता शुरू करने पर विचार विमश हुआ रियो ऑलम्पिक में हौकी के मुकाबले में आखरी तीन सेकेंड में जोमनी के दुआरा किये गए गोल ने भारत की उमीदों पर पानी फेर दिया एक-एक की बराबरी पर चल रही टीम इंडिया को दो एक से शिकस जेननी पड़ी जर्मनी को हरा कर भारती हौकी टीम ना सिर्फ क्वार्टर फाइनल में जगा बनाती बलकि अपने पुल में मनोवेग्यानिक बड़त भी हासिल करती लेकिन मौजूद ऑलमपिक चांपियन जर्मनी ने खेल खतम होने के महज तीन सेकंड पहले गोल कर मुकाबला जीत लिया जर्मनी के लिए ये महतपून गोल क्रिस्टफर रूर ने किया ऑलमपिक में भारत की जर्मनी के खिलाफ ये चौती हार है भारत को अपने तीसरे पुल मैच में आज अरजुंटीना से भिरना है भारत अपने पहले मुकाबले में आईलैंड को हरा चुका है आज से जमेका में भारत और वेस्ट इंडीस के वीच तीसरा टेस्ट मैच शुरू हो रहा है दूसरा टेस्ट मैच ड्रॉ होने की वजह से टीम इंडिया इस टेस्ट मैच को जीत कर सीरीज पर कबज़ा जमाने की कोशिश करेगी मेजबान वेस्टडीज ने दूसरे टेस्ट मैच के आखरे दिन जबरदस्ट खेल दिखाया था और भारतिय टीम की जीत की उमीदों को तोड़ कर रख दिया था पहले टेस्ट में पारी और 92 रनों से जीत दच करने के बाद भारतिय टीम दूसरे टेस्ट में भी जीत की प्रबल दाविदार मानी जा रही थी लेकिन आखरी दिन रोस्टन चेस की 249 गेंदों में 137 रनों की पारी की बदावलत में इस बान टीम मुकाबले को ड्रॉ करने में कामियाब रही थी बावजूद इसके भारतिय टीम में इस बानों से बहतर नज़र आ रही है डेरेन सेमी क्रिकेट स्टेडियम में खेले जाने वाले तीसरे टेस्ट में टीम इंडिया सीरीज अपने नाम करने के लिए पूरा जोर लगाएगी भारत इस से पहले इस मेदान पर 2006 में खेला था वो मैच डॉर रहा था सिंगर से नेता बने बाबुल सुप्रिया आज शादी कर रहे हैं वेजट एवेज में काम करने वाली रोचना शर्मा से शादी कर रहे हैं ऐसे में पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बैनोजी ने एडवांस में ही उन्हें एक बड़ा गिफ्ट दे दिया है दरसल बाबुल के शादी में बहुत सारे महमाना आने वाले हैं ऐसे मेहमानों को रुकवाने के लिए उन्हें बंगाल भवन में कुछ कमरे चाहिए थे ममता बैनोजी ने ने निराश नहीं किया और बंगाल भवन में उनके लिए 14 कमरों का इntजाम कर दिया साथी साथ मम्ता ने ये भी कहा कि बाबुल इसे शादी का तौफ़ा समझ सकते हैं रचना शर्मा पंजाब के जलंधर की हैपार पिछले दो सालों से उनका परिवार कोलकाता में रहा है बाबुल और रचना की मुलाकात कोलकाता से मुंबाई की फलाइट के दोरान हुई थी इस न्यूज बुलिटन में फलहाल इतना ही ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मेटो टीवी से नमस्कार